2023 का मेरा फेवरेट स्मार्टफोन कोई है अगर तो वो ये S23 अल्ट्रा है। भाई ये एक ऐसा स्मार्टफोन है जिसको मैं सर्वगुण संपन्न कह सकता हूँ। samsung की जो लेगेसी है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। उसी लेगेसी को कैरी फॉरवर्ड करते हुए उन लोग S21, S22 उसमें FE सीरीज के फोन निकालते हैं। एंड ऑलमोस्ट दो साल पहले S21 FE करके एक फोन लॉन्च हुआ था, फिर उसके अंदर वो एक्सिनोस प्रोसेसर के साथ में लॉन्च हुआ, फिर उसको samsung ने Snapdragon 888 प्रोसेसर के साथ में वापस से लॉन्च किया। एंड प्राइस थोड़ा सा ज्यादा था, लेकिन सेल के अंदर, अभी ये जो सेल थी इसके अंदर उन लोग ने वही सेम फोन को थर्टी थाउजेंड में लॉन्च किया एंड मैंने मंगा लिया। भाई इसका वीडियो मैंने बनाया, अपना फर्स्ट इंप्रेशन दिया, वो वीडियो आप लोग को बहुत ज्यादा पसंद आई। तो मैंने बोला एक काम करते हैं, इसके अंदर अपना सिम कार्ड डालते हैं एंड इसको एज अ प्राइमरी फोन बना के यूज करते हैं। Being S twenty three ultra user, इसको यूज करने का एक्सपीरियंस कैसा रहा, वो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। लगभग लगभग चालीस दिन से मेरे पास है फोन, तो सारी चीजें बताऊंगा इस वीडियो में। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the full review of this Samsung Galaxy S21 FE. So let's begin. So guys देखो, सबसे पहले यहाँ पर है ना अच्छी अच्छी चीजों की बात करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले जो बिल्ड क्वालिटी है भाई, ये पूरा मेटल का है, आप लोग देख लो। थर्टी थाउजेंड में यूजुअली मेटल के फोन नहीं मिलते। यहाँ पर ये पूरा एल्यूमिनियम की बॉडी है और काफी मजबूत है। एंड सामने के साइड में जो आप देख रहे हो, इसके अंदर गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन आता है, विच इज अमेजिंग. तो यहाँ पर प्रोटेक्शन मिल गया, बट यहाँ पर मैंने ग्लास तो लगा ही दिया भाई, क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट है यार। बाकी पीछे के साइड में जो ये एस ट्वेंटी वन सीरीज के जो फोन है ना, वो टाइप का Design फॉलो किया गया है and it looks very nice. ये ऑलिव कलर में है, इसके अंदर मल्टीपल कलर्स आते हैं, तो मतलब मस्त है भाई। मेरे को कलर भी अच्छा लगा एंड लुक जो है वो आपका पर्सनल टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है भाई, आपको किस टाइप का लुक पसंद आता है। मेरे को इसमें कोई शिकायत नहीं है, अच्छा है। तीन कैमरे का मॉड्यूल है, मस्त दिखता है एंड इन हैंड फील बहुत अच्छी है, क्योंकि 6.4 इंच की स्क्रीन है तो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, हल्का है, ऑलमोस्ट 177 ग्राम है और सिर्फ 7.7 मिलीमीटर की थिकनेस है। वेट बैलेंस भी बहुत अच्छे से किया हुआ है samsung ने, तो मतलब इसके अंदर आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। प्लस ये थर्टी थाउजेंड का फोन है, अगेन मैं रिमाइंड करा रहा हूँ आपको, इसके अंदर I P sixty eight की वाटर रेजिस्टेंस रेटिंग भी देखने को मिल जाती है। मतलब अगर आप पानी में भिगा भी दिए इसको तो आपको दिक्कत की जरूरत नहीं है भाई, बहुत मस्त है उस मामले में भी। बाकी फ्रंट साइड में आपको ये samsung का प्यार जो है वो आपको देखने को मिलेगा। जी हाँ, samsung का प्यार जो है उसका Display है भाई। ये एक 6.4 इंच का सुपर AMOLED Display है, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में एंड भाई साहब अमेजिंग Display है, 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ में आता है। ऑफकोर्स मैं S23 अल्ट्रा यूज कर रहा हूं तो उसके कंपैरिजन में वो लेवल तो नहीं है, लेकिन भाई सत्तर हजार अस्सी हजार रुपए का डिफरेंस है। उसके हिसाब से फॉर थर्टी थाउजेंड रुपीज भाई बहुत ही ज्यादा सुपर्ब Display है, बहुत अच्छा ब्राइट, कोई दिक्कत नहीं है भाई। Display की क्वालिटी एकदम चुम्मा है। ये एक AMOLED Display है भाई, बहुत अच्छा कलर्स दिखाता है। कंटेंट वगैरह इसमें अगर आप देखोगे तो मजा आ जाएगा। वाइड वाइन इलेवन वगैरह का सपोर्ट आपको सब कुछ मिल जाता है इसके अंदर। Display के बाद अब बड़े परफॉर्मेंस की तरफ, तो उसके अंदर हमको Snapdragon ट्रिपल एट प्रोसेसर देखने को मिलता है and daily performance is pretty good. मतलब आप कोई भी ऐप ओपन करना हो गया, क्लोज करना हो गया, काफी फास्ट एंड स्मूथ खुलता है। ऐसा मेरे को कहीं लैग्स एंड जिटर्स ज्यादा नोटिस नहीं हुआ। हल्के फुल्के मैंने जिटर्स नोटिस किए compare to S twenty three ultra, but इतना कोई मेजर नहीं है भाई। थर्टी थाउजेंड के हिसाब से कोई प्रॉब्लमेटिक मेरे को देखने को नहीं मिला, मतलब लैग फ्री एक्सपीरियंस था, ज्यादा मेरे को दिक्कत यहाँ पर आई नहीं। हालांकि अभी जैसे फाइव जी पे चल रहा है फोन या थोड़ा कंटिन्यूअसली मैं ज्यादा यूज कर रहा था ना, थोड़ा सा यहाँ पर है ना फोन वार्म हो रहा था, जो मैंने यहाँ पर नोटिस किया। उसके अलावा भाई डेली परफॉर्मेंस में फोन अच्छा था। अब smoothness की बात करूं तो यहाँ पर smoothness में 120 हर्ट्ज देखने को मिलता है और 120 हर्ट्ज मोस्टली बहुत अच्छे से काम करता है। बट जब फोन गर्म हो जाता है ना तो हल्के फुल्के आपको जिटर्स वहां पर फील होंगे, स्पेशली अगर आप धूप में वीडियो वगैरह रिकॉर्ड करो वहां पर मैंने नोटिस करा है। उसके अलावा तो मेरे को ज्यादा ऐसा दिक्कत देखने को नहीं मिला। बट अगर आप बहुत ज्यादा हैवी गेमर हो, आपको सिर्फ गेमिंग करनी है, मेनली आपका मेन प्रायोरिटी गेमिंग है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अदर फोन्स की तरफ देख सकते हो। इससे भी आप गेम खेल सकते हो हल्के फुल्के, जैसे आपको कैजुअल गेमिंग वगैरह करनी है तो उससे कर सकते हो। लेकिन बहुत हाई एंड गेमिंग ऐसा बीजीएमआई आपको घंटों घंटों भर खेलना है तो भाई ये गेमिंग फोन नहीं है, मैं आपको बता दूं अभी भी। बाकी Software भाई इसकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है, बहुत तगड़ा Software एक्सपीरियंस मिलता है इसके अंदर, प्रॉपर वन यूआई है, सारे वन यूआई के फीचर्स मिलते हैं। जो इसका ये आपको फीचर देखने को मिलता है जो टैप एंड पे वाला है बेसिकली Samsung पे, वो सारी चीजें मिल जाती है भाई, बहुत कुछ मिलता है इसके अंदर फीचर भर भर के, गुड लॉक ये वो डेक्स वैक्स सब मिल जाता है भाई। और जो नॉक Security वो भी मिल जाता है, सारे फीचर्स देखने को मिल जाता है। मतलब Samsung का यूआई है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा सुपर्ब है और वेल ऑप्टिमाइज्ड है, बग्स वगैरह मेरे को ना के बराबर नोटिस हुए, which is awesome. ठीक है, अब Software के बाद Cameras की तरफ बढ़ू तो ये भी इसकी एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। इसके अंदर आपको 12 मेगापिक्सल का मेन, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो जूम लेंस देखने को मिल जाता है एंड 32 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर भी देखने को मिल जाता है। एंड भाई साहब इसके Cameras अमेजिंग है, 30,000 में definitely one of the best cameras है भाई। फोटो देखो, even in the medium to low lighting situation ना, ये बहुत ज्यादा तगड़ी फोटोज निकालने की कैपेबिलिटी रखता है। लाइक आपको फोटोज एंड वीडियोस के मामले में कहीं शिकायत नहीं है। देखो ऐसे मैं पार्सल वगैरह आते हैं ना तो मैं वो उनको अनबॉक्स करता हूँ डायरेक्टली, तो देखो बहुत अच्छी क्वालिटी की वीडियो बनाता है। इवन जो फोटोज है बैकग्राउंड ब्लर वगैरह देखो क्या बेहतरीन है, मतलब आपको बहुत अच्छी क्वालिटी की फोटोज एंड वीडियोस लेने की कैपेबिलिटी ये रखता है, आपको ज्यादा शिकायत नहीं आएगी। Look at the photos guys. And three X telephoto zoom lens होने की वजह से जो उसका पोर्ट्रेट फोटोग्राफी है वो भी बहुत ही ज्यादा लाजवाब है। बाकी फ्रंट में जो सेल्फी शूटर है वो भी काफी अच्छा परफॉर्म करता है, अच्छा खासा क्वालिटी की फोटोज एंड वीडियोस आप फ्रंट फेसिंग कैमरे से भी बना सकते हो, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी बात करूँ अब Battery Life की, तो उसके अंदर पैंतालीस सौ एमएच की बैटरी है एंड यहाँ पर कंपेयर टू मैं एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा मेरे को इसकी बैटरी कम लगी भाई। मेरे एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा के अंदर पांच हजार एमएच बैटरी है, इसके अंदर पैंतालीस सौ एमएच है। और जब मैं सुबह में उठता हूँ अपना, मैं बहुत ही ज्यादा हैवी यूजर टाइप का इंसान हूँ, ठीक है, तो मेरे हैवी यूसेज में ये शाम को छह बजे के आसपास इसकी बैटरी है ना ऑलमोस्ट मतलब खत्म हो जाती थी। लेकिन जब मैं लाइट यूज करता हूँ, जैसे आज मैंने लाइट यूज किया, अभी देखो शाम के आठ बज रहे हैं एंड अभी भी सोलह परसेंट बैटरी है, लेकिन हाँ फाइव जी रहता है, वाईफाई रहता है, तो अगर five G GPS VPS चलाता हूँ ना तो और जल्दी बैटरी डिप्लीट होती है। मतलब अगर आप लोग लाइट यूजर हो तो एक दिन की Battery Life एकदम आराम से मिल जाए, लेकिन अगर आप मीडियम टू हैवी यूजर हो तो आपको शाम को आते आते इसको चार्ज करना पड़ जाएगा। जैसे यहाँ पर देखो फर्स्ट डे भाई सेवन आवर का स्क्रीन ऑन टाइम मिला, मैं खुश हो गया। फिर उसके बाद जब मैंने हैवी यूज करना स्टार्ट किया मेरे हिसाब से भाई, तो फाइव आवर का screen on time, four hour fifty two minute, four hour fifty nine minute, five hour forty three minute, four hour thirty seven minute, five hour thirty four minute, five hour fourteen minute, four hour thirty six minute, तो अप्रोक्सीमेटली पांच घंटे के आसपास का स्क्रीन ऑन टाइम मिला है। तो अगर आप लोग बहुत ज्यादा हैवी यूज करोगे ना तो ये फोन को आपको शाम को चार्ज करना पड़ जाएगा। एंड Charging के लिए इसमें ट्वेंटी फाइव वॉट का चार्जर सपोर्ट करता है, Charging अच्छी स्पीड में जाती है, कोई दिक्कत है नहीं। वायरलेस Charging का भी सपोर्ट है, रिवर्स वायरलेस Charging का भी सपोर्ट है यहाँ पर, ये चीज मेरे को सही लगी। बाकी Sound क्वालिटी की बात करूँ तो डुअल स्टीरियो स्पीकर्स आते हैं and sound quality is amazing, कोई दिक्कत आपको।
अच्छे स्पीकर से कोई आपको उसमें भी स्पीकर में प्रॉब्लम आने वाली है नहीं। अच्छा 5G वगैरह बहुत मस्त चलता है इसके अंदर। 5G का सिम कार्ड मैंने डाल के रखा, कॉल वगैरह में कोई दिक्कत नहीं, कॉल रिकॉर्डिंग मिल जाती है भाई आपको, कोई प्रॉब्लम है नहीं, ठीक है। मतलब सब चीजें मेरे को इसमें बेसिक Network वगैरह में कोई दिक्कत नहीं आने वाली, सब कुछ सॉर्टेड है उसमें, ठीक है। डुअल सिम कार्ड है, सब सारी चीजें अच्छे से चलती है, V O L T, V O WiFi सारी चीजें, 5G वगैरह सब कुछ, ठीक है, तो टेंशन नहीं है। Security की बात करूँ तो नॉक Security भाई, samsung का फोन है, टेंशन नहीं है। बाकी इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर आता है जिसकी स्पीड काफी फास्ट है एंड ये काफी एक्यूरेट भी है। जैसे देखो टैप करते, देखो टैप करते ही खुल जाता है, ज़्यादा दिक्कत है नहीं यहाँ पर। एंड फेस अनलॉक भी जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, तो इसमें भी कोई शिकायत है नहीं मेरे को। सो ओवरऑल मेरा Conclusion क्या है, तो अगर आप एक ऐसे इंसान हो जो बहुत ज़्यादा गेम नहीं खेलते, आपका बहुत ज़्यादा हैवी यूसेज नहीं है फ़ोन का, आप फ़ोन को नॉर्मली ही यूज़ करते हो, आपका नॉर्मल यूसेज होता है एंड आपको कैमरा यूज़ करना पसंद आता है, आपको अच्छे Cameras चाहिए, अच्छा Software एक्सपीरियंस चाहिए, Software सपोर्ट भी अच्छा चाहिए, डेफिनेटली ये फोन आपके लिए है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा हैवी गेमर हो, बहुत ज़्यादा कंटिन्यूसली फोन को यूज करते हो, देन मैं आपको दूसरे फोन सजेस्ट करूंगा, एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा वगैरह की तरफ आप जा सकते हो अगर आपका उतना बजट है तो। बाकी ये था Review Guys, I hope आपको अच्छा लगा होगा एंड आपको समझ में आया होगा कि कैसा है फोन कैसा नहीं है, सारी चीजें। आई होप आपकी कंफ्यूजन खत्म हुई होगी। बाकी इतना ही था, thank you so much for watching this video guys and ऐसे कंटेंट को और सपोर्ट करने के लिए बस आप लोग यहाँ पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बस इतना ही था, thank you so much, bye.